हेलो फ्रेंड्स तो फ्रीकी पार्ट शाला में आप सभी का स्वागत है तो आज का टॉपिक है Adjoint of a Matrix इससे पहले हम कर जोके हैं Matrix और Determinate उसके उपर मैंने एट वीडियो बना के डाल रखी है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो सबसे पहले आप वो वीडियो देख लिए और बाद में आप इस वीडियो को देख लेना तो आज हम करेंगे Adjoint of a Matrix इसकी Definition है The Adjoint of a Matrix A is the Transpose of Co-Factor Matrix इसका मतलब अगर हमारे पास एक Matrix A है तो कहते हैं उसके सभी Elements का Co-Factor कर दो तो उससे जो Matrix बनेगी उसका Transpose करना है Transpose करके क्या मिलेगा Adjoint of a Steps to Compute the Adjoint of a Matrix ठीक है क्या क्या Steps होगे हमें किन चीज की Requirement होगी तो सबसे पहले जो Matrix दी हुई है उसे चेक करना है कि वह Square Matrix है या नगी ठीक है अगर Square Matrix है तो ओके है तो Second Requirement है कहते कंप्यूट करो Co-Factors and make a Matrix by its Elements ठीक है Co-Factor कंप्यूट करना है और उसके Elements को यूज़ करके एक Matrix बनानी है एक Matrix बनानी है और Third Point दिया हुआ है कहते हैं जो Matrix बन चुकी है उसका Transpose कर दो और उसका Transpose करने पे जो Result आएगा उसे कहते हैं Adjoint of A Matrix तो यह रही इसकी एक Example जिसमें की हमें A Matrix दी हुई है और वो 3 by 3 order की है 3 by 3 order की इसका मतलब यह एक Square Matrix है तो हम आगे बढ़ेंगे इसके बाद हमें पूछा क्या है Adjoint of A पता करो Adjoint of A पता करो तो इसके लिए हम सबसे पहले Co-Factors निकालेंगे इस Matrix के हर एक Element का Co-Factor निकलेगा तो Co-Factors कैसे निकालते हैं सबसे पहले वो देखते हैं तो इसमें लिखिए कि हम First Row का Co-Factor निकालेंगे First Row में हमारे पास Element है सबसे पहले One तो इसे करना क्या है One को ऐसे चुपा लेंगे ठीक है One की respective Row, One की respective Column को चुपा के जो Elements होगे उसे लिख लेंगे तो हम पहले calculate कर चुके है कि इसका sign क्या होगा इसका sign Plus, Minus, Plus ऐसे चलेगे ठीक है और यह calculate कैसी करना है जैसे कि यह First Row में आता है First Column में आता है तो Minus की Power First Row, First Column मलब 1 Plus 1 ठीक है, Minus की Power 1 Plus 1 तो वो होगया 2 ठीक है, Minus, Minus, Plus होगया तो यहाँ पे आगया Plus अब यहाँ पे Minus की Power First Row, Second Column 2 Plus 1, 3 Minus की Power, 3, Minus ऐसे करके अगर relate करता है तो सबसे पहले हमारे पास Sign आएगा Plus का, ठीक है तो यहाँ पे Elements कौन से बचे इसको Cover कर लिया इसको Cover कर लिया तो यह वहले Elements बच गए 3, 2, 3 and 4 यहाँ पे Sign आएगा Minus का ठीक है, अब यहाँ पे कौन से Elements बच गए इसको भी Cover कर लिया यहाँ पे 2, 2, 3 and 4 अब यहाँ पे 3 Elements है ठीक है न? और 3 के respective, Column 3 के respective row को Cover करते है तो आता है हमारे पास 2, 3, 3 and 3 ओके? अब इससे Solve कर लेंगे Solve करने के लिए हम कैसे करते हैं? सबसे पहले यह ऐसे Multiply करना है ठीक है? फिर Minus का Sign फिर ऐसे Multiply करना है ठीक है? तो हम कर लेते हैं 4, 3 is a 12 अब Minus का Sign 3, 2 is a 6 ओके? अब Minus यहाँ पे आएगा 4, 2 is a 8 Minus 3, 2 is a 6 अब ऐसे सभी को कर लेते हैं ठीक है? अब इससे आगे Solve कर लेते हैं 6 अब यह आगया Minus के 2 यह अलग-अलग element है सबसे पहले यह अलग-अलग element है ठीक है? इसमें कोमाड लेगा ओके? तो क्योंकि 1st, 2nd and 3rd 1, 2 और 3 के जगह पे यह elements आएगे तो 6 आ गया यहाँ पे Minus 2 आ गया और यहाँ पे Minus 3 ओके? तो इसी तरह co-factors 1st row की तरह ही 2nd row का भी निकलेगा और 3rd row का भी निकलेगा तो हम निकाल लेते हैं Co-factors of 2nd row तो अब यहाँ पे Sign कौन सा आएगा? Minus का Minus का Sign यह cover यह cover हो गया तो यहाँ पे element आगे 2, 3 and 3 4 यहाँ पे Plus का Sign Plus का Sign अब यह भी cover हो गया यह भी cover हो गया तो 1, 3, 3, 4 1, 3, 3, 4 यहाँ पे 2 यह cover हो गया यह भी cover हो गया तो 1, 2, 3, 3 1, 2, 3, 3 तो यहाँ पे कैसे solve करेंगे? 4 to the 8 minus 3 to the 9 तो 8 minus 9 minus 1 minus minus तो 1 आगया यहाँ पे Plus है अब 1 पोज़ा 4 3, 3 तो 9 4 minus 9 minus के 5 यहाँ पे 3 minus 6 तो minus 3 minus 3 तो 3 आगया इसी तरह 3rd row को भी निकाल लेगे 3rd row को लेके भी निकाल लेगे यहाँ पे आगया यह प्लस का साइन आएगा ठीक है? यहाँ पे Plus अब इससे चुपा लो इससे चुपा लो कौन से अलिमेंट आगे? 2, 3, 3, 2 अब minus का साइन इस पे तो कौन से अलिमेंट आगे? 1, 3, 2, 2 यहाँ पे Plus अब 4 वाले यह कवर कर लेते हैं 1, 2, 2, 3 ओके? इससे solve करेंगे 2 to the 4 3 to the 6 तो 4 minus 6 minus 2 यहाँ पे Plus, Minus, Minus अब इससे अलिमेंट minus है 1 to the 2 3 to the 6 तो 2 minus 6 minus 4 minus minus तो यहाँ पे 3 minus 4 तो minus 1 यह अलिमेंट आगे इसका क्या होगा? एक मैट्रिक्स क्या हो जाएगी? इसके को फेक्टर से एक मैट्रिक्स मैट्रिक्स क्या होगी? एक मैट्रिक्स ही होगी अब इससे अलिमेंट कौन से हैंगे? यह वाले 6 minus 2 minus 5 अब 1 minus 5 3 यहाँ पे minus 2 4 minus 1 तो इससे solve करेंगे solve कैसे करना है? इसका transpose करना है तो अगर इसका transpose करेंगे transpose मैंने आपको सिखाया हुआ है अब इसकी row को इसका column में chain करतेंगे ठीक है न? हर एक row को इसके column में chain करतेंगे तो कैसे करेंगे? यहाँ पे आगर 6 minus 2 ओके? minus 3 यहाँ पे 1 minus 5 यहाँ पे 3 यहाँ पे आगर minus 2 4 minus 1 तो इससे तरह क्या होगा? कि A matrix दी थी उसके co-factors निकाले co-factors से हमने एक matrix बनाई उसका transpose कर दिया और जब इसका transpose करके यह result आया तो यह result किसके बराबर है? यह result है adjoint of A इसे क्या कहेंगे है? adjoint of A ठीक है? यह इस A का adjoint है ओके? तो आपको adjoint निकालना आगया तो यह वीडियो यही तक थी अगर आपने मेरी वीडियो पहली दिकी थी तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिए तांकि आपको सारी अप्डेट्स मिलती रहें थैक्स एक्ष़ वाचिए